एक राजा की दो रानियां थीं। बड़ी रानी स्वभाव से गुस्सैल और घमंडी थी, उसके बच्चे भी नहीं थे। तो वहीं छोटी रानी का स्वभाव बहुत अच्छा था। वो दयालु, मिलनसार और हंसमुख थी। उसके दो बच्चे थे। राजा का झुकाव छोटी रानी की तरफ अधिक था। वो अपना बहुत सारा समय छोटी रानी और उसके बच्चों के साथ बिताते थे। बड़ी रानी को ये सब अच्छा नहीं लगता था। वो छोटी रानी और उसके बच्चों से नफरत करती थी। वो हमेशा चाहती थी कि किसी तरह छोटी रानी और उसके बच्चों को राजा से दूर करे और महल से बाहर निकाल फेंके। वो हमेशा ऐसे ही किसी अवसर की तलाश में रहती। फिर उसे एक प्लान सूझा और उसने अपने प्लान को पूरा करने के लिए महल के एक दरबान को अपनी तरफ मिला लिया। एक दिन राजा के दोनों बच्चे बाहर खेल रहे थे। खेलते खेलते उन्हें एक तितली दिखाई दी। उसे पकड़ने के लिए वो तितली के पीछे पीछे चल पड़े। बड़ी रानी और चालाक दरबान ये सब देख रहे थे। बड़ी रानी ने दरबान को कुछ इशारा किया और वो बच्चों के पीछे चला गया। उसने बच्चों को ढेर सारी तितलियां दिखाने का बहाना किया और बहाने से जंगल में ले गया और फिर बच्चों को कुएं में फेंककर उसे ऊपर से ढक दिया और सबसे नजर बचाकर चुपचाप सीधा साधा बनकर महल चला आया। इधर महल में अफरा तफरी थी। छोटी रानी के दोनों बच्चे कहीं नहीं मिल रहे थे। उन्हें सभी लोग खोज रहे थे। सब परेशान थे। बड़ी रानी भी परेशान होने का नाटक कर रही थी। बच्चे आखिरकार नहीं मिले तो नहीं मिले। बच्चों के वियोग में छोटी रानी का मानसिक संतुलन खराब हो गया। वो अजीब सा व्यवहार करने लगी। तो बड़ी रानी ने चालाकी से राजा को समझाकर छोटी रानी को एक कोठरी में बंद करवा दिया कि ये अब पागल हो गई है। बस ऐसे ही दिन बीत रहे थे। फिर एक दिन महल का वजीर जंगल के रास्ते कहीं दूसरी रियासत को जा रहा था। तभी रास्ते में एक पेड़ पर उसे दो विचित्र फल दिखाई दिए जो हंस रहे थे।
<laughs>
उसने सोचा, वो डर गया। हिम्मत करके वो पेड़ के पास गया और दोनों फलों को देखने लगा।
तो हम ऊंचे होते जाएंगे, किसी के हाथ ना आएंगे, बादशाह सलामत आएंगे तो ही हम उनके हाथों में जाएंगे।
वजीर घबरा गया। वो घबराकर महल वापस आया और उसने राजा को सारी बात बताई। अब राजा भी वजीर के साथ जंगल में उसी पेड़ के पास गया। राजा ने चाहा कि वो इस फल को तोड़े। राजा को देखकर एक फल बोला।
तुम हमें तोड़ना चाहते हो, हम ऊंचे होते जाएंगे, किसी के हाथ ना आएंगे, बड़ी रानी आएगी तो ही हम उनके हाथों में जाएंगे।
राजा और वजीर वापस आ गए और इस बार वे बड़ी रानी को लेकर जंगल में उसी पेड़ के पास गए। बड़ी रानी को देखकर फल बोला।
तुम हमें तोड़ना चाहती हो, हम ऊंचे होते जाएंगे, हम किसी के हाथ ना आएंगे, दरबान को ले आओ, हम उसी के हाथों में जाएंगे।
अब राजा के आदेशानुसार जंगल में उसी दरबान को बुलाया गया। दरबान ने फल को देखा और फल की तरफ हाथ बढ़ाया। दरबान को देखकर फल बोला।
तुम हमें तोड़ना चाहते हो, हम ऊंचे होते जाएंगे, हम किसी के हाथ ना आएंगे, छोटी रानी को ले आओ तो हम उन्हीं के हाथों में जाएंगे।
अब सब परेशान कि ये सब क्या है, ये ऐसे कैसे विचित्र फल हैं, अरे भाई क्या हो रहा है, ये क्या कह रहे हैं। खैर, राजा ने छोटी रानी को जंगल में उसी पेड़ के पास बुलवाया। छोटी रानी को देखकर फल बोले।
तुम हमें तोड़ना चाहती हो, हम तुम्हारे हाथ में ही आएंगे, तुम हो हमारी माता, हम तुमको कैसे भूल पाएंगे।
ये कहकर वो वापस पहले की तरह बच्चे बन जाते हैं। अब दरबान और बड़ी रानी का पाप सबके सामने आ गया। बच्चों ने बताया कि किस तरह दरबान ने चालाकी से उन्हें जंगल में लाकर कुएं में छिपाया था। वो तो दरबान की इस शैतानी को एक जादुई परी चुपचाप देख रही थी, जो दरबान के जाते बच्चों को कुएं से बाहर निकाला और पेड़ के सुंदर फल बना दिए और कहा कि राजमहल से जब कोई आए तो तुम्हें ऐसा कहना है। यानी बड़ी रानी और दरबान की चालाकी को, उनकी करतूत को सामने लाने के लिए एक तरह से ये जादुई परी का प्लान था। तो इस तरह से बच्चों, बड़ी रानी की चालाकी और पाप अब सबके सामने आ गया था। और अब कोठरी में थे बड़ी रानी और दरबान। और अब छोटी रानी और उसके बच्चे महल में राजा के साथ खुशी खुशी रहने लगे और वो हमेशा मन ही मन उस जादुई परी का धन्यवाद करते थे। तो कैसी लगी आपको हमारी ये कहानी? इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे एक और नई कहानी के साथ।